Lal Kitab सेक्शन में बात करेंगे खाना नंबर चंद्र जो है खाना नंबर छः के बारे में। खाना नंबर छः में चंद्र क्या रिजल्ट देता है, क्या इश्यूज होते हैं, क्या क्या प्रॉब्लम होती हैं, क्योंकि कई लोगों के खाना नंबर छः में जब चंद्र आता है तो आ, कई तरह के पॉजिटिव रिजल्ट भी होते हैं, कई तरह के नेगेटिव रिजल्ट भी होते हैं। कुछ असावधानियों के कारण लोग अपने खाना नंबर छः को, चंद्र को जो है मंदा कर लेते हैं। तो आज की पोस्ट में हम जानेंगे कि खाना नंबर छः के बारे में क्या सावधानियां रखनी है और क्या-क्या उपाय किए जा सकते हैं। <clears throat> देखिए, खाना नंबर छः के बारे में पंडित जी ने लिखा है, धोखे की माता, कड़वा पानी, खरगोश, बुध केतु का असर। अब इसको हम आगे डिफाइन करेंगे कि किस तरीके से खाना नंबर छः के जो चंद्र के बारे में चीज़ें Lal Kitab में लिखी गई हैं। जैसे कि किसी खास काम के लिए की गई कोशिश व्यर्थ जाती है, यानी कि अगर किसी के खाना नंबर छः में चंद्रमा है तो वो इंसान मेहनत करता है और कोई खास काम करता है और उसमें जो उसे कई बार असफलताएं ज़्यादा ही मिलती हैं नॉर्मल और किसी जातक के कंपैरिजनली। ठीक है, केतु के साथ संबंध अगर चंद्रमा का बनता है केतु के साथ तो क्या-क्या बीमारियां देखा, जैसे कि पेशाब की बीमारियां कईयों को आपने देखा कि यूरिनरी इन्फेक्शन हो जाते हैं। अगर ये बृहस्पति के संबंध साथ संबंध बना लेता है तो पेट की बीमारियां, इस तरह से पेट से संबंधित, लीवर से संबंधित, डाइजेशन से संबंधित ये प्रॉब्लम्स देना शुरू कर देता है। अगर शुक्र कुंडली में खराब हो तो यहाँ बैठा चंद्र औरत को बीमार कर देगा। ठीक है, क्योंकि चंद्रमा जो है, यानी कि ये शुक्र जो है, शुक्र का जो घर है चंद्रमा यहाँ पर अगर आएगा तो ये कंडीशन उसके घर को भी ख़राब कर रही है। शुक्र की जो चीज़ें हैं, जैसे कि टेबे वाले की औरत है, उसकी जो है हेल्थ को ये प्रॉब्लम्स देगा। इसके लिए सिंपल जो पंडित जी ने उपाय के लिए इसमें उपाय लिखा गया है वो उपाय ये है, घर में सफ़ेद खरगोश पालें। अगर मान लीजिए किसी के चंद्रमा छः में है और उसकी वाइफ की हेल्थ ज़्यादा प्रॉब्लम रहती है तो वो घर में खरगोश पाले, तो उससे जो है उसके शुक्र को एक चंद्रमा और शुक्र को एक अच्छी पॉजिटिविटी मिलनी शुरू हो जाती है। और खाना नंबर दो, आठ, बारह और चार में बैठे ग्रह इस घर में बैठे चंद्र पर निर्भर करेंगे। अच्छा दूसरा पर इज्जत मान देता है। अच्छी हालत का चौथा घर जो है वो अच्छी कमाई देता है। आठवां नेक तो उस उसकी उम्र लंबी और बारहवां अगर नेक हो तो गृहस्थी सुख अच्छा होता है। देखिए, मैंने आपको अपनी पिछली वीडियोस में भी बताया है कि आठवां घर देखे दूसरे को, दूसरा घर देखे छठे को, छठा देखे बारहवें को, और इन सब की एक जो बुनियाद है वो चौथा घर होती है। चौथा घर का कारक ही चंद्रमा है। अगर ये कंडीशंस ठीक हैं तभी एक चंद्रमा का सपोर्ट मिल पाएगा और कही गई बातें जो है उसके लिए पॉजिटिव होंगी। जातक को शिक्षा हासिल करने में कई तरह की रुका रुकावटें होती हैं, क्योंकि चंद्रमा जो है शिक्षा का कारक है और मेंटल स्टेबिलिटी यहाँ से चंद्रमा से ही देखी जाती है। अगर मान लीजिए चंद्रमा छठे में है और किसी को इस तरह की प्रॉब्लम्स आ रही हैं तो उसके लिए बहुत ज़रूरी बन जाता है कि बच्चे की जो है रेमेडीज़ करें, किन घरों की एनर्जीज़ को हमने शिफ्ट करना है वो देखना पड़ेगा, वो देख के प्रॉपरली उनको रेमेडीज़ के थ्रू आप करेक्ट करवाएं। अगर दो चार आठ बारह में उम्दा हो तो उसके लिए कोई भी काम मुश्किल का होगा। अगर दो चार आठ और बारह, देखिए जैसा कि मैंने आपको बताया कि <clears throat> इनका संबंध आपस में चंद्रमा से बनता है, चौथे घर से बनता है। अगर इन घरों में अच्छे ग्रह हैं और उनकी जड़ में कोई ख़राब ग्रह नहीं है और उनको किसी ना किसी तरह से जो है सपोर्ट मिल रही है, किसी मिलावट से दूर हैं, तो वो चंद्रमा का एक अच्छा असर देंगे। अब मंदी हालत क्या होगी? मंदी हालत चंद्रमा की कब कही जाएगी? जब चंद्र को केतु बर्बाद करे। जब चंद्र को केतु बर्बाद करेगा, किसी भी तरह से गलत दृष्टि से उसके साथ संबंध बनाएगा, उसके साथ छठे में आएगा या उसको चौथे घर में जाएगा या फिर उसके जो है सपोर्टिव प्लैनेट्स को कहीं ना कहीं उसके साथ दृष्टि बना के चंद्रमा पे सीधी असर आएगी। आठवां, दूसरा, दूसरा, बारहवां, अगर इनमें से कहीं पर भी चंद्रमा का कनेक्शन जो है केतु के साथ बनेगा तो वो चंद्रमा को बर्बाद करेगा। अब ये जो इस तरह के लोग, अगर मान लीजिए जैसे कई लोग आपने देखे होंगे लोगों के पीने के लिए मुफ्त पानी का इंतज़ाम कर देते हैं, कहीं टैंक लगवा देते हैं, कहीं वाटर कूलर लगवा देते हैं या फिर कहीं पर नलका लगवा देते हैं। और इस तरह से जो है बंदोबस्त करना जो छठे चंद्रमा वाले के लिए बहुत ही घातक साबित होता है और पता नहीं कितनी तरह की उसके ऊपर मुसीबतें आनी शुरू हो जाती हैं। तो अगर मान लीजिए वो खेती की ज़मीन में कहीं कुआं बनवा दे तब उसका मंदा असर शुरू हो जाएगा और बे औलाद करके छोड़ेगा। इस तरह से चंद्रमा को हम यानी कि पहले ही वो एफ्लिक्टेड है और आपने ऐसी चीज़ें और करके उसको और ज़्यादा ख़राब कर दिया तो ये औलाद को नुकसान पहुंचाएगा, ख़ानदान में बेमौका मौतें होंगी और रात को दूध पीना जो है जहर का काम करेगा। जैसे कि दसवें चंद्र के भी बारे में मैं पंडित जी ने लिखा है कि दसवें चंद्र अगर किसी के है तो रात को जो पिया हुआ दूध वो जहर समान होगा। और खाना नंबर छः में भी अगर चंद्रमा है और वो कहीं केतु से पीड़ित है तो दूध का आपको सेवन नहीं करना है। जब बुध दो और बारह में हो, जब बुध नंबर दो या बारह में हो तब खुदकुशी तक की नौबत होगी, क्योंकि बुद्धि भी खराब हो गई, मेंटल स्टेबिलिटी भी खराब हो गई। और सूरज नंबर बारह में हो तो खुद या औरत दोनों में से एक काना होगा, ठीक है। यानी कि आंखों की कोई ना कोई जो हो है डिफॉर्मिटी आपको देखने को मिलेगी। छठे घर का चंद्रमा माँ के सुख और माँ की सेहत के लिए अच्छा नहीं है, क्योंकि माँ जो है चंद्रमा को ही डिनोट करती है और चंद्रमा से ही माता के स्वास्थ्य और बाकी चीज़ें देखी जाती हैं। जिसके लिए सबसे अच्छा उपाय अगर है, अगर मान लीजिए माता की हेल्थ भी ख़राब चल रही है तो किसी मंदिर में जो है दूध का दान करें, ठीक है, माता के नाम से, और माता के स्वास्थ्य के अच्छे होने के लिए आप मंदिर में दूध का दान करें। शुक्र मंदा हो तो ससुराल खा, खाना जो खानदान है वो बर्बाद होगा। अगर मान लीजिए चंद्र भी खराब है और शुक्र भी बर्बाद है तब ससुराल खानदान में आपको धूल उड़ती दिखाई देगी, ठीक है, यानी कि उनकी जो हालत है वो मंदी हो जाएगी। केतु मंदा हो तो पिता खानदान भी बर्बाद हो, बुध मंदे से माता खानदान भी बर्बाद होता है, यानी कि आपके जो मामा खानदान है, आपके नानके खानदान है, वहाँ पर भी आपको दिक्कतें देखने को मिलेंगी। अब इसके लिए उपाय क्या बोला गया है? धर्म स्थान पर कभी-कभी चंद्रमा के दोस्तों जैसे सूर्य, मंगल और बृहस्पति से संबंधित कोई ना कोई चीज़ दान देते रहें, ताकि दूसरे घर से छठे घर को जो है एक दृष्टि संबंध से उसको चंद्रमा को सपोर्ट मिलती रहे। वैसे ही धर्म स्थान पर जाकर सिर झुकाकर आना मददगार होगा, क्योंकि आप दूसरे घर को एक्टिवेट करके दूसरे घर से सपोर्ट ले रहे हैं, दूसरा घर धर्म स्थान का होगा। चौबीस साल की उम्र में शादी ना करें, ठीक है। अगर आप करेंगे तो चंद्रमा को आप उसको एक्टिवेट करेंगे, उसकी नेगेटिविटी को एक्टिवेट करेंगे। अपने बाप को अपने हाथ से दूध पिलाएं, जो है बाप को अगर आप अपने पिता को आप अपने हाथ से दूध पिलाएंगे तो आपको सूर्य और बृहस्पति दोनों का सपोर्ट मिलना शुरू होगा। रात को दूध नहीं पीना, लेकिन दिन में दूध पी सकते हैं। दही और पनीर का कोई वहम नहीं है। रात के वक्त फटा हुआ दूध, जो फटा हुआ दूध होता है या पनीर मुबारक फल देगा। अगर आप रात को पनीर लेते हैं, फटा हुआ दूध जो है आप दूध वगैरह को फाड़ते हैं या फिर पनीर के लिए इस्तेमाल करते हैं तो वो आपके लिए प्रॉब्लम नहीं देगा। दूध का दान ना दें, मतलब दान ऐसे नहीं कि आ, मंदिर में तो आप दे सकते हैं पर लोगों को आप नहीं पिला सकते हैं। कई बार भंडारे या लंगर में आप दूध का दान करते हैं, ये मत आप करें, ठीक है। मंदिर में दें। लोगों के इस्तेमाल के लिए कुएं खुदवाना औलाद का तो औलाद को तो तबाह करेगा ही, लेकिन अस्पताल व शमशान में कुआं खुदवाना बुरा असर नहीं देगा, ठीक है। अगर आपको कुआं या नलका या फिर आपको वाटर कूलर लगवाना ही है तो शमशान या अस्पताल में ही लगवा सकते हैं, इससे ज़्यादा आप ना करें। तो दोस्तों आने वाली पोस्ट में और भी ज़्यादा आपको इस तरह से जो है कॉम्बिनेशंस मैं बताऊंगा। बाकी आप फीडबैक मुझे देते रहिए, अपने कमेंट्स देते रहिए, ताकि मैं आपके फीडबैक और कमेंट्स पे काम करूं, आपकी जो है सजेशंस पे काम करूं, आपको और ज़्यादा नॉलेज दे सकूं। बाकी जनवरी में क्लासेस शुरू हो गई हैं lal kitab की, अगर आप लेने में इंटरेस्टेड हैं तो आप फटाफट नॉमिने अपना जो है नाम लिखवाइए। और ये online classes होंगी, संडे संडे क्लासेस होंगी, हफ्ते में एक दिन क्लास होगी। और ये जो है कंप्लीट lal kitab 1952 जो पंडित वेणी माधव जी द्वारा लिखी गई है उसी पर ही बेस होगी, कोई और किताब से नहीं पढ़ाया जाएगा।
जो भी बेसिक है वहीं से ही शुरू होगा, क्योंकि बिना गुरु के lal kitab नहीं आती है। बाकी अगर किसी को कंसल्टेशन चाहिए तो कंसल्टेशन चार्जेस जो हैं इलेवन हंड्रेड हैं। फ्री कंसल्टेशन नहीं मैं प्रोवाइड करता हूँ, क्योंकि फ्री कंसल्टेशन अगर मैं प्रोवाइड करने लग जाऊँ तो मेरे पास तो शाम तक यही काम रह जाएगा और आपके लिए जो मैं इन्फॉर्मेटिव वीडियोस और ये जो सारा काम कर रहा हूँ वो उस काम से मैं कहीं दूर हट जाऊँगा। तो इसीलिए मैं जो है बहुत ही सेलेक्टेड कंसल्टेशंस लेता हूँ। तो आप समझ सकते हैं कि इसमें देखिए, मैं अगर एक तरफ से फ्री कंसल्टेशन नहीं दे रहा हूँ, मगर फ्री में ट्यूटोरियल्स आपके लिए लेकर आ रहा हूँ ताकि आप लोग सब लोग जो है बेनिफिट उठा सके। कोई एक इंडिविजुअल फ्री कंसल्टेशन लेके बेनिफिट ना उठाए। मेरी इच्छा यही है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो हैं lal kitab के बारे में सीखें, समझें। बाकी आप लोग वेट कीजिए, अभी दो तीन दिन के अंदर अंदर मेरी गुरुजी के साथ दोबारा मुलाकात होगी और उनके साथ मैं वीडियो बनाऊंगा जो कि lal kitab पर बेस होगी कि किस तरीके से जो है lal kitab को हम पढ़ सकते हैं, क्या इसके बेसिक्स हैं, कैसे पढ़ा जाता है, क्या सारा कुछ जो भी lal kitab से जुड़ी चीज़ें हैं मैं आपको उस वीडियो में अपने गुरुजी के साथ अभी बनाने वाला हूँ। तो आपके सामने वो वीडियो आएगी, आप बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेशन उस वीडियो से पाएंगे। तो वेट कीजिए और जुड़े रहिए। बाकी दोस्तों मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करता हूँ, सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर ज़रूर करिए ताकि और लोगों तक ये विद्या का जो एक प्रकाश है पहुँच सके। बाकी आप लोगों का बहुत अच्छा प्यार मिल रहा है, आप लोग अच्छी तरह जुड़े हुए हैं, सीख भी रहे हैं, मुझे भी मोटिवेशन मिल रही है, मेरा भी कॉन्फिडेंस बढ़ रहा है कि आप लोगों को मैं और भी ज़्यादा सिखा सकूं। तो बाकी इसी परिवार के साथ जुड़े रहिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली पोस्ट में, तब तक इजाज़त दीजिए। नमस्कार।